हलो प्यारे वच्चो नवांकुर्विद्यापीट की डिजी लेसंस में आप सभी का स्वागत है बिसे हिंदी साहेक वाचन आज हम इस वीडियो में मद्ध प्रदीश के प्रमुख पारिटन एवं दर्शनी इस्थल के बारे में एवं अभ्यास के बारे में चर्चा करेंगे मद्ध प्रदीश का गोरव साली अतीत एवं अपार नई सारिक सोंदर वाला प्रदीश है प्रदीश में अनेक एतिहासिक धुर्ग के लिए प्राचीन गुफाएं प्रिशिद्ध तीर्थ इस्थल एवं प्राकिर्टिक रमनी इस्थल हैं इनमें कुछ का विवरन निम्न अनुसार प्रस्तुत है गुवालियर मद्य प्रदेश के उत्तर में इस्थित गुवालियर सहर एक महानगर है दतिया दतिया का शर्वाधिक प्रसिद्ध पीतांबरा पीठ एक प्रसिद्ध सक्ति पीठ है शिप्पुरी गुवालियर रियासत के चिंधिया राजाओं की ग्रीष्न कालीन राजधानी रह चुकी शिप्पुरी आज भी अपने सुन्दर राजप्रसादों तथा संग मरमर से निर्मित अलंकृत छत्रियों की बरासत की याद दिलाती है भोपाल गहरवी सदी के भोजपाल तथा तस्पश्चात भूपाल नामक इस नगरी को परमारवनसी राजा भोज ने वसाया था यहाँ छोटी बड़ी जीलें हैं इसलिए इसे जीलों की नगरी भी कहते हैं भोजपुर यह भोपाल से लगभर 28 किलोमीटर की दूर है इस इस्थान पर परमार राजा भोजद्वारा निर्मित गियारवी सदी का भब सिव मंदिर है साची भोपाल से 46 किलोमीटर की दूरी पर साची इस्थित है इहां इस्थित इसमारकों का निर्मान तिर्ती सती ईशा पूर्व से वारवी सती इश्वी तक निरंतर जारी रहा साची की वरानी इसमारकों की निर्मान का सिरे मोर्य समराट असुप को है पचमली उसंगावाद जिली में पिपरिया से कुछ ही दूरी पर सत्पुला परवत स्रणियों पर आववस्थित पचमली का प्राक्रितिक सोंदरी मंत्र मुग्द करने वाला है पचमली का साब तिक अर्थ है पाँच कुटियां जो इहां विद्वान पाँच गुफाओं की सूचक है उज्यन उज्यन छिप्रनदी के तट पर कुम्व मेले एवं महा कालेश्वर जोतरलिंग के लिए प्रसिद है राजा विक्रमादित की इस नगरी से ही विक्रम सम्मत प्रारम हुआ इहां मंगलनाथ का मंदिर भर्थ हरी की गुफाई सांधीपन आसरम है इंदोर होलकर राजावंस की वीरांगन रानी अहिल्यवाई की नगरी इंदोर अग एक प्यपारिक नगरी के रूप में जाने जाती है इहां होलकर राजवंस से जुड़े अनेक इस्मारक दर्शनिये हैं महेश्वर इंदोर से लगभग नभ्य किलोमीटर दूर नरब्दा नदी के किनारे बसा महेश्वर अर्थात महेश्मती कार्टी वीर अर्जुन की प्राचीन राजधानी और भार्टी संस्कृती की उदय इस्थली थी भीड़ा घाट जवलपुर्शी लगभग 21 किलोमीटर दूर इस्थित भीड़ा घाट की संगमरमरी चट्टानों पर केज प्रभाव से गिरता नरब्दा नदी का जल पार्य टकों को आकर्शित करता है ओर्चा बैत्वा नदी की किनारे टीकम गर्जिले में बुंदेला राजपूत सरदार रुद्र परताप द्वारा इस्थापित राजधानी ओर्चा में बुंदेला साशकों द्वारा वनवाई गए महल एवां मंदिर यहां की धरोहर हैं महियर सतना जिले की महियर तैसील में इस्थित परमाल रासो के आलह की आराध्ध देवी सारदा देवी का मंदिर आरधकों को सहज ही आकर्शित करता है चित्रकूट सतना जिले में इस्थित चित्रकूट प्राचीन काल से तपस्या और सांती का इस्थल रहा है भर्त शुरो मनी तुलसी दास आत्मिक सांती की खोज में इहां आये थे अगला प्रस्ण है रिक्त स्थानों की पूर्टी कीजिए पहला है दतिया में खाली स्थान सक्ती पीट पिर्शिद है इस खाली स्थान में सब दाएगा पीतांबर दूसरा है वांदहोगर खाली स्थान के लिए पिर्शिद है इस खाली स्थान में सब दाएगा सफेद बाग तीसरा है राजा विक्रमादित की नगरी से ही खाली स्थान समत्रारम हुआ इस खाली स्थान में सब दाएगा विक्रम चोथा है राजसेन का दुर्ग सोलवी सताबदी में खालिस्थान ने बनवाया था इस खालिस्थान में सब दाएगा राजवसंती अब अभ्याज के बारे में चर्चा करेंगे प्रश्न किरमांक एक भीम बैठी का किस लिए प्रसिद है दूसरा नरब्दा नदी का उद्गम इस्थल कहा है नरब्दा नदी का उद्गम इस्थल अमर कंटक है तीसरा, कानहा किछली किस जिले में इस्तित है, मंदला जिले में चोथा है, भीड़ा घाट, क्या है वाक्यों पिर्सिद है उत्तर है, यह जवलपुर से 21 किलोमीटर दूर इस्तित, संगमरमर की चट्टानों वाला इस्तान है यह नयवदा के सुंदर प्रभा एवं संगमरमर के लिए प्रिसिद है अगला प्रशने, महेश्वरी साडियां कहां बनाई जाती है उत्तर है, महेश्वरी साडियां महेश्वर में बनाई जाती है अगला प्रशने, भारत की सबसे वड़ी मस्जित कौन सी है वा कहां इस्तित है उत्तर है, ताज उल मस्जित देश की सबसे वड़ी मस्जित है वा इह भोपाल में इस्तित है अगला प्रशन सात्वा, मद्य प्रदेश के कौन कौन सी इस्थल विश्व धरोहर की सूची में समलित है उत्तर है, मद्य प्रदेश के निमलिकित इस्थान विश्व धरोहर की सूची में समलित है नम्मर एक भीम बैठिका की गुफाएं, दूसरा साची का इस्तूप, तीसरा खजु रहो के मंदिर धन्वाद